वह लेडी ईजिन को हाथ लगाकर देखती है, पर उसके चेहरे के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। वीचन कहता है, जो भी है बताओ क्या हुआ इसे। लड़की कहती है, मैं कुछ नहीं कर सकती, सेनापति ईजिन इस बीमारी से कभी ठीक नहीं हो सकते। फिर भी मैं एक फॉर्मूला तो बना ही सकती हूँ, अगर कोई इम्प्रूवमेंट होगा तो मैं आगे इलाज जारी रखूँगी। वीचेन कहता है, तुम्हें जो भी इंग्रेडिएंट चाहिए यहाँ से ले लेना। लेडी कहती है, ओके तो मैं चलती हूँ। हीजिन पूछता है, इस लेडी का नाम क्या है? वीचेन कहता है, क्यों, क्या तुम्हें ये पसंद है? हीजिन कहता है हीजिन कहता है, तुम मेरी हालात तो देखो, मैं भला उस लेडी से शादी करके उसकी ज़िंदगी थोड़ी ना बर्बाद करूँगा। वीचेन कहता है, तुम अपने शरीर को लेकर ऐसी बातें क्यों करते हो, तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगे, तुम्हें ऐसा नहीं बोलना चाहिए। हीजिन कहता है, ओह सॉरी, मेरी जीभ फिसल गई। वीचेन कहता है, फिर भी तुम्हारी बॉडी सच में शादी के लिए सूटेबल नहीं है, इस बारे में तुम्हारे क्या ख्याल है, क्या तुम कभी शादी करना चाहोगे? मैं तुम्हारे लिए एक शादी अरेंज कर सकता हूँ। हीजिन कहता है, इस टाइम शादी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इस वक्त तुम्हें और इस किंगडम को मेरी ज़रूरत है। वीचेन कहता है, हीजिन मैं चाहता हूँ कि तुम हमेशा मेरे साथ रहो। हीजिन कहता है, ये मेरे लिए ऑनर की बात है, बहुत लेट हो रहा है, लगता है बरसात भी नहीं रुकेगी, तुम आज रात यहीं क्यों नहीं रुक जाते? हीजिन किसी को बुलाने वाला होता है, तभी वीचेन कहता है, दूसरा रूम अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ ही रुक जाऊंगा। क्या मैं एक रात तुम्हारे साथ रुक सकता हूँ, अगर तुम बुरा ना मानो? हीजिन कहता है, तुम बीमार पड़ जाओगे। वीचेन कहता है, मुझे परवाह नहीं है। सिस्टम हीजिन से पूछता है कि क्या ये लड़का हमेशा से ही इतना चिपकू था? वीचेन कहता है, क्या तुम ठीक हो हीजिन? हीजिन एक कहानी पढ़ रहा होता है, तभी वीचेन आता है और उसके हाथ से पेपर ले लेता और कहता है, तुम क्या पढ़ रहे थे? हीजिन कहता है, क्या तुम्हें सोना नहीं है? वीचेन कहता है, देर हो रही है, हमें सो जाना चाहिए। हीजिन का पैर एक कपड़े में अटक जाता है और वो वीचेन की बाहों में जाकर गिर जाता है और कहता है, लगता है मेरी आई साइट खराब हो रही है। वीचेन कहता है, नॉनसेंस, तुम कौन सा बूढ़े हो गए हो? हीजिन कहता है, मेरी उम्र के लोगों के तो बच्चे भी हो जाते हैं। वीचेन कहता है, आराम से सोना। वीचेन उसके रूम में की ओर जाता है और उसे घूरने लगता है। तभी हीजिन की नींद खुलती है और वीचेन एम्बरेस्ड होकर करवट बदल लेता है और कहता है, मुझे नींद नहीं आ रही, हम दोनों बातें करें क्या? हीजिन कहता है, तुम क्या बात करना चाहते हो? वीचेन कहता है, तुम्हारा प्यार का नाम क्या है? हीजिन कहता है, चांगजे।
वीचिन को ये नाम बहुत प्यारा लगता है, वह इसे रिपीट करने लगता है, चांगजे चांगजे। क्या अब से मैं तुम्हें चांगजे बुला सकता हूँ? हीजिन कहता है, अगर तुम्हें पसंद है तो क्यों नहीं। वीचिन कहता है, तुम मेरे साथ हो, इसके अलावा मुझे क्या चाहिए। कुछ देर में वीचिन को नींद आ जाती है और वह एक बुरे सपने से कांपने लगता है। हीजिन उसे सहलाता और कहता है, शांत, तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ है। वह सोचता है, ज़रूर इतनी लड़ाइयाँ लड़ने के बाद वह काफ़ी थक गया है। वीचिन नींद में चांगजे नाम पुकारने लगता है। हीजिन कहता है, मैं यही हूँ और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। अगली सुबह का सीन। वीचिन कहता है, क्या तुम कल रात ठीक से सोए? हीजिन कहता है, वैसे कल रात तुमने एक बुरा सपना देखा था। वीचिन कहता है, कल मैंने क्या कहा था? हीजिन कहता है, क्या तुम भूल चुके हो? वीचिन कहता है, मुझे इस बारे में बताओ। हीजिन कहता है, अच्छा है जो तुम भूल गए, हम इस बारे में बात नहीं करते हैं। वीचिन कहता है, क्या मैं कपड़े बदलने में तुम्हारी मदद करूं? हीजिन कहता है, मैं खुद कर लूँगा। वीचिन सोचता है, चांगजे तुम मुझे कब आंख भर कर देखोगे? एक नौकरानी आती है और कहती है, ब्रेकफास्ट रेडी है। वह कहती है, सेनापति आपके कपड़े थोड़े से अस्त व्यस्त हैं, क्या मैं इन्हें सही कर दूं? वीचिन ये देख रहा होता है और जल भुन रहा होता है। वह सोचता है, इन तीन सालों में हीजिन के करीब बहुत सारे नए लोग आ चुके हैं। हीजिन कहता है, तुम मजाक कर रहे हो क्या? ये लोग तो हमेशा से ही मेरे साथ थे। वीचिन कहता है, और ये बिल्ला कहाँ से आया? हीजिन लेडी से कहता है, इस बिल्ले को ले जाओ और खाना खिला देना। वीचिन कहता है, ओ तो तुम अपने रूम के पीछे बिल्लियाँ पालते हो, पर डियर चांगजे तुम अपने चेम्बर में सुंदर औरतें तो नहीं छुपाते हो ना? हीजिन कहता है, तुम्हें ऐसा लगता है कि मेरे ऐसे इंटेंशंस हैं? वीचिन कहते हैं, तो तुम अपने दिमाग में क्या लेकर घूमते हो? हीजिन कहता है, ऑफ कोर्स तुम और ये किंगडम। सभी लोग वीचिन पर शादी का दबाव बना रहे होते हैं। वीचिन कहता है, मुझे हीजिन से बात करनी है। वह कहता है, उन्हें देखो तो सही, वे लोग मेरे सब मेरे सर पर सवार हैं और कह रहे हैं कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए। हीजिन कहता है, अपना दिमाग ठंडा करो, क्या तुम शादी करना नहीं चाहते? वीचिन कहता है, मैं उस इंसान से शादी करना चाहता हूँ जिससे मैं प्यार करता हूँ। हीजिन कहता है, जिससे तुम प्यार करते हो? पता नहीं ये किसकी बात कर रहा है, कहीं वो लेडी तो नहीं जिसने इसकी जान बचाई थी। हीजिन कहता है, अगर तुम ऐसा सोचते हो तो मैं तुम्हें सपोर्ट करूँगा। वीचिन कहता है, चांगजे ये मेरा कप था, पर अगर ये तुम्हें चाहिए तो ले लो, मैं दूसरे कप में चाय पी लूँगा। क्या तुम मेरी मदद करोगे ये कागज़ देखने में? हीजिन उसके हाथों को छूता है और कहता है, तुम्हारे हाथ ठंडे हैं। वीचिन कहता है, आज ठंड है ना इसीलिए, वैसे मुझे अब ठंड नहीं लग रही। हीजिन कहता है, अगर तुम थक गए हो तो एक रेस्ट ले लो, हम उसके बाद में कागज़ एनालिसिस कर लेंगे। वीचिन कहता है, ओके। ऐसा कहकर वह वहाँ सो जाता है। हीजिन सोचता है, अब तुम बड़े हो गए हो और मेरे प्रति ऐसा लगाव ठीक नहीं है।
इस कंडीशन में बैठी हुई यीजिन और वीचेन को शाम हो जाती है। एक सर्वेंट आता है और कहता है कि मिस जियांग वीचेन से मिलना चाहती है। यीजिन सोचता है, मिस जियांग ये वही लेडी है ना जिसे वीचेन बॉर्डर पार से लेकर आया है। तभी वीचेन की नींद खुलती है। यीजिन कहता है, उसे अंदर बुला लो। जियांग वहाँ आती है और कहती है कि मैंने इतने दिनों में जो फॉर्मूला बनाया था वो टेस्टिंग के लिए तैयार है। वीचेन कहता है, उसे अपनी नाड़ी चेक करने दो यीजिन। यीजिन अपना हाथ आगे बढ़ाता है और जियांग उसके कलाई को टच करती है। जियांग तिरछी नज़रों से वीचेन को देख रही होती है। यीजिन ये सब देख लेता है। वह सोचता है, तो क्या जियांग भी वीचेन को लाइक करती है? और वीचेन का मुझे पता नहीं, क्या वो भी इसे सामने से लाइक करता है? यीजिन वीचेन की ओर देखता है जो कि उसे ही घूर रहा होता है। यीजिन सोचता है, मुझे नहीं लगता कि वीचेन भी उसे पसंद करता है। उनके महल में वेस्टर्न साइड से कुछ व्यापारी और प्रिंस आते हैं। वहाँ चाइनीज़ गाने चल रहे होते हैं। तभी एक वेस्टर्न आदमी कहता है कि ये म्यूज़िक बंद करो और मुझे अनुमति दो अपने पसंद के नाच गाने चलाने के लिए। वीचेन उसे परमिशन दे देता है। वह क्लैप करता है और बहुत सारी सुंदर औरतें आती है। वे औरतें सारे मिनिस्टर्स के पास जाकर उन्हें सड्यूस करने लगती है। एक औरत जाकर यीजिन से कहती है, चलो मैं तुम्हें शराब पिलाती हूँ। वीचेन गुस्से में कप तोड़ देता है। आदमी पूछता है, क्या बात है महाराज? वीचेन कहता है, मेरे महल में ऐसे बेहूदगी नहीं चलेगी। यीजिन कहता है, महाराज सही कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ कई लोग ऐसे भी हैं जिनकी शादियाँ हो रखी हैं, तो उन्हें इस तरीके से ट्रीट करना अच्छा नहीं होगा। आदमी कहता है, ओ ऐसी बात है क्या? वैसे आपका भी कोई पार्टनर है क्या मिस्टर यीजिन? आप तो शादीशुदा नहीं हैं, फिर आप शराब क्यों नहीं पी रहे हैं उस औरत के हाथ से? वीचेन कहता है, अगर रीजेंट वांग यीजिन को अगर शादी करनी होगी तो वो अपने आप चूज़ कर सकता है, मैं उसे इसके लिए परमिशन देता हूँ। हालांकि वीचेन थोड़ा सा नर्वस भी हो रहा होता है इस बात पर। प्रोग्राम खत्म होने के बाद वीचेन बहुत सारी पी लेता है। यीजिन कहता है, तुमने कितनी पी है? वीचेन कहता है, मैंने सुना वो व्यापारी लोग तुम्हारे यहाँ सुंदर औरतें भेजना चाहते हैं। यीजिन कहता है, पता नहीं, मुझे तो ऐसा किसी ने नहीं बताया। वीचेन उसे पुश करता है और नाराज़ हो जाता है। यीजिन उसे पीछे से होल्ड करता है और कहता है, तुम इन दिनों बहुत पतले हो गए हो, वैसे तुम्हें गुदगुदी तो नहीं हो रही है ना? वीचेन कहता है, अरे नहीं, मेरी जीभ कट गई। यीजिन उसके गालों को सहलाता और कहता है, चलो मुझे देखने दो।
वीचेन अपनी जीभ बाहर निकालता है। ईजिन कहता है, तुम्हें इतनी भी नहीं लगी है, पर अगर तुम्हें तकलीफ हो रही है तो क्यों ना हम मिस जियांग को यहाँ बुलाएं। वीचेन कहता है, क्या मिस जियांग, तुम उसके साथ इतने फेमिलियर कब से हो गई? हीजिन सोचता है, क्या वीचेन जेलस हो रहा है? वह वीचेन से पूछता है कि क्या तुम ऐसे किसी औरत को पाना चाहोगी जो तुम्हारा मन बहलाए? मेरे पास एक तरीका है उसका दिल जीतने का। वीचेन कहता है, तो तुम कह रहे हो तुम मुझे ऐसे किसी इंसान के पाने में सपोर्ट करोगी जिसे मैं चाहता हूँ? वीचेन कहते हैं, एक राजा होने के नाते मेरे पास सब कुछ है, तो मैं क्यों किसी को पाना चाहूँगा? मैं हर चीज़ को अपना बना सकता हूँ। ईजिन कहता है, ये दिल का मामला है और इसमें ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं चलती है, इसमें दोनों पार्टनर्स को एक दूसरे के लिए राज़ी होना पड़ता है। मैं तुम्हें नुकसान नहीं दूंगा, मैं तो तुम्हें बस वो सब रास्ते बताऊंगा जिससे तुम इस इंसान को पा सकते हो। वीचेन को गुस्सा आ जाता है, वह वहां से जाने लगता है। हीजिन कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो? वीचेन कहता है, अपने महल में। हीजिन उसे रोकता और बैठने को कहता है और कहता है, अगर तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा तो तुम मुझसे पूछ सकते हो। वीचेन कहता है, तुम इतने माहिर कैसे हो औरतों को परस्यू करने में? मुझे तो याद भी नहीं है कि कहीं तुमने एक औरत को मेंशन किया हो तो तुमने कभी ऐसा कुछ नहीं कहा। हीजिन कहता है, जब दो लोग प्यार में होते हैं तब उन दोनों को दिखाई नहीं देता है, पर किसी तीसरे को ज़रूर दिखाई देता है। वीचेन कहता है, आप जिससे प्यार करते हो और उससे बात करते हो तब आप नर्वस हो जाते हो, इस चीज़ को लेकर मैं क्या कर सकता हूँ? हीजिन कहता है, प्यार में अंडरस्टैंडिंग होती है कि सामने वाले बंदे को क्या चाहिए और क्या नहीं। वीचेन कहता है, पर मुझे पता है तुम्हें क्या चाहिए। ये सुनते ही हीजिन की आंखें चौड़ी हो जाती है। हीजिन कहता है, मुझे भी पता है कि तुम्हें क्या चाहिए। वीचेन कहता है, पर मुझे ये नहीं पता कि तुम्हें क्या पसंद नहीं है। हीजिन कहता है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो मुझे पसंद नहीं है। वैसे तुम्हें किस तरीके का इंसान पसंद है? वीचेन कहता है, कोई बिल्कुल तुम्हारे जैसा। हीजिन कहता है, क्या कोई मेरे जैसा? वीचेन कहता है, जब मैं उसे देखूं तो मुस्कुराऊं, कोई ऐसा। तुम मुझे बताओ, क्या मैं बीमार हूँ? हीजिन कहता है, ये कोई बीमारी नहीं है। वीचेन कहता है, तो ये क्या है? हीजिन कहता है, इसे पहला प्यार कहते हैं। वीचेन कहता है, क्या तुमने भी ये एक्सपीरियंस किया है? हीजिन कहता है, हाँ मैंने भी किया है।
वीचेन कहते हैं, तो क्या जब तुम उसे देखते हो तुम्हें भी ऐसा ही फील होता है? हीजिन कहता है, पर अभी मेरे सामने कोई नहीं है जिसे मैं ये सब कह सकूं। वीचेन कहता है, तुम्हें किस तरीके का इंसान पसंद है? वीचेन अपने मन में सोचता है, काश तुम्हें भी मर्द पसंद हो, पर मैं तुमसे ये डायरेक्टली नहीं पूछ सकता क्योंकि मुझे डर है कि अगर तुम्हें मेरे बारे में पता चला तो तुम मुझसे दूर रहने लगोगी। हीजिन कहता है, क्या तुम मुझसे ऐसे ही चिपके रहोगी? तुम्हारे हाथ दर्द नहीं हो रहे? वीचेन कहता है, नहीं। हीजिन वीचेन को पिन करते हुए कहता है, तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम्हें सोने चले जाना चाहिए? तुम आज पूरे दिन कितना पकड़ पकड़ कर रहे थे, अब सो क्यों नहीं जाते? वीचेन कहता है, तो तुम ये कहना चाहते हो कि तुम्हारे पास कोई प्यार करने के लिए है नहीं? क्यों ना तुम मुझ में वो इंसान देखो और मुझे वैसे ही ट्रीट करो। हीजिन कहता है, मैं एक मर्द हूँ, मैं कैसे तुम्हें वैसे नज़रों से देख सकता हूँ? वीचेन कहता है, अपने लिए नहीं पर मेरे लिए ही सही, मैं जिस इंसान को पसंद करता हूँ वो तुम्हारे जैसा है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि उस इंसान को कंफर्टेबल कैसे बनाऊँ, इसलिए मैं तुम्हारे साथ ट्राई करना चाहता हूँ। हीजिन कहते हैं, ओ तो मुझे वैसे फील करना है अगर तुम्हारे सामने वो इंसान हो तो। वीचेन कहता है, एग्जैक्टली, और अगर तुमने ये अच्छे से किया तो मैं तुम्हें रिवॉर्ड भी दूंगा। हीजिन कहता है, मुझे रिवॉर्ड मिलेगा, फिर से ये बुरा आइडिया नहीं है। वीचेन कहते हैं, तो चलो हो गया सेटल, अब से तुम मेरे आगे पीछे ही घूमते रहना। हीजिन कहते हैं, हाँ that makes sense. वीचेन कहते हैं, हाँ बहुत रात हो गया है, चलो सो जाओ। हीजिन सोचता है, कुछ तो है जो ठीक नहीं है। वो व्यापारी लोग गेम खेल रहे होते हैं और वीचेन और हीजिन उन्हें देख रहे होते हैं। एक मेड आकर हीजिन से कहती है, आप कुछ ओढ़ लीजिए, इतनी ठंड है। हीजिन कहता है, कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे ठंड नहीं लग रही है। इस मेड का नाम तोंगकिंग है और ये हीजिन को लाइक करती है। तोंगकिंग कहती है, आपने पिछली बार भी यही कहा था और उसके बाद आपको ठंड लग गई थी। हीजिन कहता है, तोंगकिंग तुम पहले तो इतना कम बोलती थी और आजकल कैसे तुम मेरा ही ख्याल रखती रहती हो। तोंगकिंग शर्माने लगती है। वीचेन ये सब देख रहा होता है। वह सोचता है, इस औरत को कोई काम नहीं है क्या? एनी टाइम हीजिन के आगे पीछे फटकती रहती है। वीचेन एक नौकर को बुलाता है और कहता है, यहाँ पर हीजिन के पास जो भी मेट्स वगैरह है उन्हें कहो कि जाकर चाय पानी पीकर आ जाएं, उन्हें मेरी तरफ से ट्रीट है। तोंगकिंग और सारे मेट्स वहां से चले जाते हैं। वीचेन सोचता है, हम्म अब मामला ठीक लग रहा है। वो व्यापारी लोग एक गेम जीत जाते हैं। उसके बाद एक आदमी उन्हें चैलेंज करता है कि महाराज, क्यों ना आप और प्रिंस लियांग के बीच एक हेल्दी आर्चरी मैच रखा जाए। एक मिनिस्टर कहता है, उसके लिए महाराज को क्यों याद करना, इस सब के लिए तो हमारे सेनापति ही काफ़ी है। आदमी कहता है, वैसे हम जीत गए तो भी मिस्टर यीजिन को हराकर हमें खुशी होने वाली है, क्योंकि वो इतने अच्छे खिलाड़ी हैं। वीचन सोचता है, ये क्या नॉनसेंस है, मेरा यीजिन नहीं हार सकता। यीजिन कहता है, महाराज मुझे अलाउ करें ये गेम खेलने के लिए। वीचन कहता है, ऑल राइट, मैं इसे अलाउ करता हूँ। अब लियांग और यीजिन एक दूसरे के आमने सामने होते हैं। लियांग ती, एक साथ तीन तीर चलाता है, उसके पीछे यीजिन भी अपने तीर चलाता है। वीचन यीजिन को देखकर सोच रहा होता है कि ये कितना टेस्टी है, इसकी हर चीज़, इसकी हर अदा, और जैसे ये आर्चरी करता है, बाय गॉड, ओ यीजिन, आई विश कि मैं तुम्हें कहीं छुपा कर रख सकूं। इससे पहले कि लियांग के तीर निशाने पर पहुंच पाते, उससे पहले ही यीजिन के तीर से वो टकरा जाते हैं। सभी लोग बातें करने लगते हैं कि यीजिन कितना बढ़िया प्लेयर है। वीचन तो अपने घमंड में सातवें आसमान पर होता है। यीजिन उपहार में मिली उस धनुष को वीचन को गिफ्ट करता है। यीजिन और वीचेंग नाव में बैठकर ट्रेवल कर रहे होते हैं। वीचन कहता है, आज तो तुमने कमाल ही कर दिया। यीजिन कहता है, क्या तुमने मुझे इसी बात के लिए बुलाया था यहाँ? वीचन कहता है, नहीं, मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया। तुम्हें याद है तुमने कहा था कि तुम मुझे किसी इंसान को पाने में मदद करोगे। मैं जिसे पसंद करता हूँ उसे चेस खेलना भी बहुत पसंद है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। यीजिन कहते हैं, तो तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें चेस खेलना सिखाऊं? वीचन कहता है, बिल्कुल, तुम्ही ने मुझे चेस खेलना सिखाया और तीन सालों में मैं भी काफ़ी इम्प्रूव कर चुका हूँ, इसलिए क्यों ना हो जाए आज। उन दोनों की गेम में यीजिन की जीत हो जाती है। वीचन कहता है, शायद मैं तुमसे कभी नहीं जीत पाऊंगा। यीजिन कहता है, अगर तुम जीतना चाहते हो तो मैं तुम्हें जीतने दे सकता हूँ। वीचन कहता है, मैं इस चीज़ के गेम से भी ज़्यादा है कुछ जीतना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे जीतने दोगे? यीजिन कहते हैं, तुम और क्या जीतना चाहते हो फिर? वीचन कहता है, है कुछ, पर अगर मैं कहूँगा तो तुम समझोगे नहीं। वीचन कहता है, तुम जीत गए हो तो तुम मुझसे कुछ भी रिवॉर्ड मांग सकते हो। यीजिन कहता है, क्यों ना एक बार और खेलें? वीचन कहता है, बिल्कुल भी नहीं, ये बहुत बोरिंग है। यीजिन कहता है, तो मैं इसे इंटरेस्टिंग बनाने के लिए क्या करूं? वीचन कहता है, एक बार इमेजिन करो कि मैं वो इंसान हूँ जिसे तुम लाइक करते हो, तो तुम मेरे लिए क्या कंपटीशन सेट करते?
यीजिन उसकी आंखों में देखता है और अपनी आंखें हटा लेता है और कहता है, मैं नहीं जानता। अगली सुबह जब वे व्यापारी लोग वापस जा रहे होते हैं तब प्रिंस लियांग जाकर यीजिन से कहता है, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, मुझे तुम अच्छे लगे, क्यों ना हम फ्रेंड्स बन जाए। यीजिन कहता है, अच्छे तो तुम भी लगते हो, लेकिन हम फ्रेंड्स नहीं हो सकते। तभी एक उड़ता तीर आता है और यीजिन के पास में कहीं लग जाता है। सभी सैनिक यीजिन को बचाने के लिए दौड़ते हैं। यीजिन एक आदमी से हाथापाई करता है। वह आदमी चाकू चलाने ही वाला होता है कि यीजिन उसे पकड़ लेता है, पर वह यीजिन की आंखों में कुछ डाल देता है। यीजिन की आंखें जलने लगती है और वह दोंगकिंग से कहता है, जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ।